हेलो फ्रेंड्स आज के इस क्लास में अर्षाट पीपियसी के लिए इरूटेरिया का प्रैक्टिसेट नमबर फिप्ट देख रहे हैं आपको अगर करेंट इंटरफेर्स देखना चाहते हो नीचे आपको डिस्क्रिप्सर में लिंक दिया गया है चाहें तो क्लास के लाष्ट में थमनेल सो करेगा वहाँ से आ करके करेंट इंटरफेर्स आप लोग देख लीजेगा आईए आज के इस क्लास के कोशन नमबर फर्ष्ट को सबसे पहले देखते हैं सबसे पहला सवाल है कि महमूद गजनवी की भारत आकरमन का मुख्य उद्देश क्या था ओप्सन सी सही जबाव धन की प्राप्ती थी अत्यंत सुडिले अंदाज में कुरान पढ़ने के कारण निम्न में से कौनशा सासक कुरान खा के नाम से फेमस था दर्चिन भारत के प्रसासन में पॉलिगार थे कौन एर आई टानसर छेत्रिय प्रसासक एवंग शैन नियंतरक सही जवाब है हुमायूद द्वारा लड़े गए निम्निकित प्रमुक युद्धों को काल करम के अनुसार बर्तिकरम में रिवस्थित करिए ध्यान रखें सबसे पहले आप देवरा का युद्ध याद कर लिजिए 1532 में हुआ था 14 का हुआ था 1549 में कनोज हुआ था 40 में और सरहिंद हुआ था 1555 में इसे साब से मैच कर लिजिएगा अकबर का दिन ए इलाही धर्म एकेश्वरवात पर आधारित था अकबर ने इसकी शुरवात की थी 1582 में की गई थी ओप्शन इटीक करेंगे जुनागर अभिलेक में निम्ड में से किस शाशक के संदर में विवरन मिलता है जुनागर अभिलेक में रूदर दामन, चंदर गुप्त मौर, अशूक, इसकंद गुप्त सभी के बारे में दिया गया है इटीक करेंगे देवी चंद्र गुप्तम किश्की परसीद रचना है सीरा आई टांसर विशाक दत्त की नमबर एट पर आजाईए नम्रिकित में से किस इस्तूप का समन्द बुद्ध के जीवन के किसी घटना से नहीं रहा है बताईए नमबर एट का हो जाएगा डीर आई टांसर साची का कोई समन्द नहीं रहा है साची कैसा बौद इस्तूप है जिसका कि बौद की जीवन से ध्यान रखेंगे कोई समन्द नहीं है याद कर लिजेगा निमलिकित बताईए कि हरपा सब्विता का महत्पुन अस्थल सूत कांगे डोर जो है ये किस नदी के तरद पर था ऑप्शन नमबर डी दाश्क नदी के सिंदूग हाटी सब्विता एवंग वैदिक सब्विता में अंतर का आधार नहीं है देखे सिंदूग हाटी सब्विता एक विक्षित नगरिये सब्विता थी और वैदिक सब्विता आप जानते हैं कि इसलिए आप सबसे पहले आप्शन नमबर ई पर ध्यान रखेगा सिंदूग हाटी के निवाशी को लोहे के बारे में कोई जानकारी नहीं थी उत्तर वैदिक काल में वैदिक सब्यता के निवासी को लोहे की जानकारी हो गए थी सिंदुखाटी सब्यता के निवासी लेखन कला से परचित थे और इसका एक कहिए के लिए पी भी अपना था इसके अलावे अगर हरपा की बात करेंगे हरपा अस्तल से हरपा का जो धौला भी रहा है यहां से एक जल प्रबंदन का परमान भी मिला है इसलिए आप यहां पर ध्यान रखें ऑप्शन नंबर ई सही जवाब हो जाएगा बिहार में अशरयों का अंदोलन के दौरान किसने सदाकत आसरम की अस्थापना की थी सीराय टांसर मजहरूल हक ने सितंबर 1928 मे बिहार के किस करांतिकारी ने भाग लिया था पनिंदरनाथ घोस सही जवाब है बी नमक सत्यागरा के दौरान चर्चित अस्थल नाखास पेंड निम्न में से किस राज में इस्थित था डीराय टांसर बिहार में निम्निकित में से कौन सा यूग सुमेरित नहीं है सभी यहां पे सही दिया हुआ है अराम से इसे आप देख लें याद कर ले अगर याद नहीं है तो नमबर फिप्टीन भारत के सुतंतरता संगराम से समंदित निम्निकित घटनाओं में से अंत में कौन सी घटना घटित हुई थी आप धियान रखें रॉलेक्ट टेक्ट इसे आप अगर देखे तो 6 अप्रेल को हुआ था 1919 में ठीक है रॉलेट अधिनियम है यह आपका 19 मार्ज 1919 को आया था जो भारती राष्टी है जो कॉंग्रेस का जो अमरीत सर्वाला अधिवेशन है यह आपका 2 दिसंबर 1919 को हुआ था जलिया वाला बागा बच्चे से जान गवर्नर जनरल के कारिकाल में कोलकाता में एस्याटिक सोसाइटी की अस्थापना की गए थी नाम है उसका ऑप्चन नंबर सी वारेन हैस्टिंग्स भारत में करजन के प्रसासन की तुलना और अंग्जेब ने किस्से की थी और अंग्जेब से किस्ने किया था 17 का हो किया था से राइटांसर लॉड वेलेजनी ने किस वर्ष बाल गंगाधर तिलक को पत्रकायता के लिए पहली बार सजा मिली थी ये राइटांसर वर्ष अठादोसवा बेडासी में साधारन ब्रह्म समाज की अस्थापना किस्ने किया था साधारन ब्रह्म समाज की अस्थापना आनंद मोहन बोष और सिवनात सास्त्री के द्वारा किया गया था कब सवारिया पूछ लेगा तूँ क्या बताईएगा 1878 में 1878 में नेटिव मैरिज एक्ट के द्वारा लड़कियों एवन लड़कों के विवाह के नियूंतम आयूकरम सा 14 से 18 वर्ष निर्धारित की गई थी यह किस एक्ट में किस वर्ष मतलब पारित हुआ था आठारो सो 72 में हुआ था आप्शन नहीं दिया हुआ है निम्लिकित में से किस रचना के माध्यम से राजा राम मोहन राय ने सती पर्था का विरोध किया था सी राय टांसर समवात कुमोधी के माध्यम से कॉंग्रेस के किस अधिवेशन में राष्टिय आर्थिक कारिकम इवंग मौलिक अधिकार समंधी प्रस्ताव पास किये गए थे कराची अधिवेशन वर्स 1931 डी राइट आंसर हो जाएगा निम्लिकित में से कौन शुभास चदर बोष के राइनेती गुरू थे 19 सदावदी में भारत पर अंग्रेजी सासन का परिणाव आर्थिक तौर पर्णिम लिकित में से क्या था भी राइट आसर भारती क्रिसी का वानिजी करन होना मुसल्मानों के लिए प्रिथक राष्ट का प्रस्ताव सबसे पहले किसके द्वारा लाया गया था मुसलिम लिके इलावाद अधिवेशन में सबसे पहले मुहमद इकवाल ने एक प्रिथक मुसलिम राजी का प्रस्ताव रखा था ऑप्शन नमबर ए ठीक करेंगे अखिल भारतिय राज जन कॉन्फरेंस का आयोजन कब किया गया था वर्स 1927 सी सही जवाब अखिल भारतिय मुसलिम लिके किस अधिवेशन में बकरीद के अवशर पर गोवज निशिद का प्रस्ताव पारित किया गया था सी राइट अवसर वर्स 1919 अमरित सर में डिस्कावरी ओफ इंडिया पुस्तक के जो रचनाकार है ये जवाहर लाल नहिरू है किस जेल में रहकर किये थे एहमद नगर फोर्ट जेल में निमलिखित में से किस ने मराठी पत्रिका बहिस्कृत भारत प्रकाशित की थी बहिस्कृत भारत के लिए आपको ध्यान रख लेना है बी राइट अंसर बी आरंबित कर सहाब किये थे मातवा गांदी द्वारा भारत में पहला अमरन अंसर स्टार्ट हुआ था कब सी राइट अंसर सामपरदाइक नेड़ने के विरुद में किया गया था नमबर 33 निम्लिखित में थे किस विशे पर मतवेद होने के कारण द्यूतिये गोल में शम्मिरन और शफल हो गया बी राइट अंसर सामपरदाइक परतिनेड़ने के वजह से निम्लिखित करांती कारियों में से कौन काकुरी ट्रेन ड्यकैति कांट से समंदित नहीं थे सुखदेव नहीं थे रामपरसाद बिस्मील रौसान सिंग और अस्वाक अल्ला खां ये सब ही सामिल थे वर्स 1912 में कांट इसका 27 आधीवेशन बाकी पूर जो की पट्ना में हुआ था इसके अध्यक्ष का नाम निम्लिखित में से किस ने उदंत पूरी विहार का निर्मान करवाया था? सी राइट आसर भारत सासन अधिनियम उनिश्व नीश्व नीश्व के तहर निमलिखित में से कौन सी महत्यपूर्ण विशेष्टा शंग्य सरकार की है सम्विधान की सर्वोचिता दो या अधिक अस्तरों वाले सरकार और स्वतंत्र नियाय पालेगा अपातकाल का प्रावधान नहीं है पहरा दूसरा तिसरा कथन सही है और संसिटिक करिएगा भारत सासन अधिनियम 1935 में निमलिखित में से कौन प्रावधान सामिल नहीं था देखिए अखिल भारत संग की अस्थापना था प्रांतों में द्वैट सासन की समाप्ति था केंद्र में द्वैट सासन प्रणाली का आरम करना भी था दलित महला और महजूर के लिए निवाचन में वस्था की सुर्वात करना भी था इस राइट आंसर हो जाएगा सभी सही है वर्तमार में भारत में कितने राज और संग छेत्र जो हैं संग डाज यह हैं आपको द्यान रखना है 28 और आठ बी सही जवाब हो जाएगा 28 राज आठ संग छेत्र हैं राज संग यसे आप केंद्र सासित परदेश कहते हो प्रान एवंग द्याहिक सुतंत्रता के अधिकार का वर्डन समिधान के किस अनुच्छेद में है combat dot 11 61 में भारतिय समिधान में वर्यणित मूल अधिकारों का संग द्यान रखिये Shift सबसे पहले भारती समिजावन के भाग तीन के अंदरगत अनुच्छे 12 से 35 तक मूर अधिकार दिया गया है अगर कभी किसी संस्था वेक्ति शरकार के द्वारा किसी वेक्ति के मूर अधिकार का हनन रहन होता है तो सरवोच नियाले के अनुच्छे 32 और उच नियाले के अनुच्छे जो आपका 226 है इसके तहत रीट जारी किया जाता है ये दोनों होते हैं इसलिए आपको यहाँ पर ध्यान रखना है बारत के राष्टरपती के अनुच्छे जाता है नम्बर डी इनका मुल उदिष राष्टरपती के अस्थापना करना होता है ये गलत है पहला दोसरा तिसरा तीनों कथन सही है भारत के राश्ट्रपति के पास निविखित में से कौन सी वीटो सक्ति प्राप्थ बताईए समिधान के अनुच्छे जो 111 है इसके तहत राश्ट्रपति को किसी विधेयक पर अनुमती देने के लिए या फिर रोकने के लिए प्राप्धान की गई है जो आप आतियांतिक या फिलंभालकारी और यह पॉकेट विटो है यह कहते हो भारत में समिधान में विटो सब्द के बारे में पुछेगा परयोग नहीं किया है लेकिन ध्यान रखें समिधान के व्याख्या और जो व्याख्यावगरा करने के अलहार हम कह सकते हैं कि तीन वीटो सकती राष्ट्र पती के पास दिया गया है इसे दिहान लगें ओप्शन नमबर A फिर आपका जो निलम बनकारी है इसके अलावे आप कह सकते हैं पॉकेट वीटो ये तीनों आप मान सकते हैं इटीक करना है वर्तमान में राज सभा के कितने सदसेकेंद सासित परदेश से चुन कर आ रहे हैं बी राइट आपसर आठ बिहार्द में लोग सभा के लिए आवंटित सीट में कितना अनुसूचित जातियों के लिए अरक्षित किया गया है बी राइट आपसर छे सीट भारत के राष्ट्रपती पर महावयोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिनों की पुर्व शूचना देना जरूरी होता है बी राइट आपसर चौदा दिन पहले बारतिया निर्वाचन आयोक कुशर पर्थम किस वर्ष बहु सदस्य निकाय बनाया गया ये राइट आपसर 1989 में महारत के समिधान के किस अनुसूची में दल बदल सबंदी उपबंध है दस्वी अनुसूची आपको ध्यान रख लेना है दस्वी में क्या है दल बदल के बारे में दी गई है मुख्य चुनाव आयोक्त को पद्चूद किया जा सकता है देखें मुख्य चुनाव आयोक्त को हर सदन के अपने कुल सदस्य संख्या के बहुमत या फिर जो उपस्थित लोग होते हैं या फिर मत देने वाले जो सदस्य होते हैं उन सब में से कम से कम टूबाय थर्ड जो बहुमत है समर्थित समावेशन के कहिए कि आधार पर राष्ट्रपती के समग्च अगर रखना हो रखते हैं तो राष्ट्रपती के आदेश के द्वारा इसे पदच्यूत यानिकी फिर हटाया जा सकता है इटीक करिएगा जनसंख्या नियंत्रन एवंग परिवार नियोजन समिधान के साथ वियन सूची के किस सूची का विशे है सी राइट अंसर समवर्ती का है यह वह कौन सा तापकरम है जिस पर सेंटिग्रेट तथा फोरें हाइट दोनों स्केल इक्वल हो जाते हैं मैनस फूट्टी होता है जो आप्शन में नहीं दिया गया है एटीक करना है निम्निमे से प्रकास का रंग किस के द्वारा निधारित होता है ए प्रकास का तरंग देर आपका सही जवाब हो जाएगा एफला टॉक्सिन विशाक्तन द्वारा मनुस्य के सामान निता कौन शांग प्रभावित होता है ए यक्रित सही जवाब निम्न में से बताए है यह हैड्रोकलिक विजेक के कार करने का ज किया जाता है डी राइट अंसर यूडिनियम का इमन में से कौन सी बहुतिक राशियां की इकाई समान है देखिए बहुतिक राशी इकाई दाव का पासकल आप बताईएगा दाव पासकल इक्वल होता है यहाँ पर आपसे समझे बल भार जो कि देखिए अलग-अलग करके दिया है बल उच्छेप आपका सही हो जाएगा इसके साथ आप भार को भी ले सकते हैं कि सब का जो है राशी ये इक्वल होता है इसलिए आपको इटिक करना पड़ेगा सब में कुछ न कुछ दिख रहा है निमने में से उश्मा का सरवोत्तम सुचालक कौन सा है बी इसलिए आप यहां पर ध्यान रखें यह आपका सही जवाब हो जाएगा जल में वायू की बुलबुला किसकी भाति व्यावहार करता है ये राइट अंसर अवतल लेंस की भाति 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 में पाया जाने वारा टैटेनियम युक्त खनीच कौन सा है बी राइट अंसर हो वर्य साथ की एक इत्त्तु की इलेक्ट्रोन बंदुता उच होती है सही है निश्कीए गैस का गलनांग निमन होता है सही है सबसे अधिक इलेक्ट्रोन बंदुता फ्लोरीन की दिया होई गलत है सबसे अधिक इलेक्ट्रोन बंदुता फ्लोरीन के बदले आप क्लोरीन ले लीजिए क्लोरीन की होती है याद रखिएगा आज कल सरवाधिक प्रचलीत एवंग सुरक्षित सक्कर का विकल्प क्या है एसपार्टेम हरी पतेदार सब्जियां निम्लिकित विटामीन में से किसका बरपूर सुरोत है ए विटामीन एक नारियल के फल का फैलाव होता है ए मे सब्दाच करके सही उत्तर को मिलाना है 68 का नेलात होथा तूतिया जैसे कहते हो कॉपर सलफेट इसके लिए आपको मिलाना पड़ेगा एप लवन के-लियए मैग्निसियम confet बताना है फीर इसके बाद आता है बेकिंग सूडा बेकिंग स्था केया सोडियम लाइक we оказ I act आप पौध्य द्वारा उत्पादित होने वाला अफशिष्ट पदार्थ निम्न में से कौन सा है? पौध्य द्वारा अफशिष्ट होने वाला पदार्थ में कारवन डायोकसाइड, आकसीजन और जलवास आते हैं इटिक करेंगे निमनिकित में से किसका और अधिक विभाजन नहीं किया जा सकता है A right answer तत्तो का निमन में से किस परकेडिया में गैस सीधे ही ठोस में परिवर्टित हो जाती है C right answer निक्छेपन में विद्धी हार्मोन किस गरंथी से सरावित होता है D right answer pituitary से निमन में से काच किस में गुलंसील होता है B HF यानि कि हैड्रोफ्रोरिक अमल में निमन में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है देखिए सबसे परे ध्यान रखें और पादक के लिए आप पेर, पौधे और सैवाल बताईएगा प्रात्मे को बोगता में हिरन कह रहा है प्रात्मे को बोगता होता है जो भोजन के लिए पौधे पर निर्भर होता है क्या हिरन होता है खुद सोचिए दूसरा बोगता कह रहा है तेंदुआ दूसरे में आप साप भेरिया को ले सकते हैं तिर्थिये उत्पादक अगर कहेगा तो आप ले सकते हैं तेंदुआ बाज बाग याद रखिएगा नमबर सेवेंटीफाइब निम्लिकित में से कौन पौधे में श्वसन के लिए आपको प्रभावित नहीं करता है 75 का पौधे में श्वसन को प्रभावित करने वाले कालक में आपका जल, प्रिकास, तापमान, वायो मंदल, ऑक्सिजन की मात्रा, कारबन डायोक्साइड ये सब ही आते हैं इटिक कर देंगे यहाँ पे भी निम्लिकित में से किस विकिजन का प्रियोग मान स्पेशियों के दर्द के उपचार में किया जाता है इंफ्रारेट का सी सही जबाब निम्लिकित में से किस विटामिन का राशाइनिक नाम है विटामिन के बी राइट आसर हो जाएगा फिलोक्विनोन होता है विटामिन के निमलिखित मैंसे कौन सी एक गैस वातावरंद पर दूसरक मानी जाती है D. Sulfur Dioxide निमलिखित इंदर धनोसी करांती का समबन किस से है इंदर धनोसी करांती के अंतरगतना नीला, पीला, हरा ये सारे करांती सामिल होते है ठीक है, इसलिए आप ऑप्शन E यहाँ पर भी टिक करेंगे जनगन्ना 2011 के अनुसार सरवादिक शाक्षर्टा वालके इंदर सासित परदिश का नाम है लक्षदीप, C. सही जवाब गोल कुंडा तथा पन्ना, भारत के परसित हीरे की खान है यह निम्न में से किस कुरम की चटानों से समन्दित है विन्दिकरम चरक की चटान है यह, भी सही जवाब कौन सा दर्रा, लद्दाख में अवस्थित नहीं है कारा कुरम जो जिलाच चांगला है, बनिहाल नहीं है ध्यान रखिएगा, बनिहाल, पीर पंजार और जो बुर्जील है यह सारे जम्मू कश्मीर की दर्रे है कौन सा यहाँ पर गलत दिख रहा है बताईए उत्री सहाइद्री का सर्वोच सिखर काल सुबाई, सही है देखिए, सबसे पहले समझे कुछ कुछ पॉइंट को पस्चमी घाट को सहाइद्री परवत अब कहते हैं और इसको दो भाग में बाट दिए है उत्री और दच्छनी वाला सहाइद्री, ठीक है ध्यान रखें, सोला डिग्री जो उत्तरी अक्छान से रेखा या गोवा से गुजरती है और यही इन दोनों को विभाजित करती है ठीक है, सही हो जाएगा ये नेक्स्ट पॉइंट समझे उत्री सहाइद्री का जो सर्वोच सिखर है नाम क्या है इसका उत्री सहाइद्री का सर्वोच सिखर का काल सुबाई बिल्कुल सही है ठीक है, अगर पूछेगा उचाई एक छे चार छे मीटर थोड़ा सा यहाँ पर लिखने में एक छे चार छे, यानि कि 1646 मीटर इसकी उचाई है इसके साथ पूछेगा जैसे महाबलेश्वर का 1458 जो किसी का दूसरा चोटी है नेक्स्ट है दक्षनि सहाद्री का सर्वोच सिखर नाम दिया है कुंद्रे मूख ध्यान रखें, बिल्कुल सही है और इसका उचाई पूछेगा तो 1894 आप बताएंगे पूर्वी घाट की उचतम चोटी की कहड़ा विशाखा पत्रनम याद करिये सही है बिल्कुल सही है 1689 मीटर इसकी उचाई है और इसका दूसरा सर्वोच सिखर पूचता है जोटी महेंद्र गिरी बताइएगा दूसरी उचाई पर है महेंद्र गिनी यहाँ पर आप समझ गए सभी सही मैच किया हुआ है क्या ओप्शन टिक करेंगे ए एक भी नहीं हाट स्पोर्ट की अवद्हाना के परतिपादक कौन थे 84 का ए नार्मन मायर्स यहाँ पर मैच करिए भारतिये प्रानी विज्ञान सर्विक्षन जो केंद्र है कलकत्ता में है बैंगलूरू में है निम्न में से कहा मैंगरोव वन सदापणी वन तथा पंडपाती वनों का सयोजन मिल जाता है अंडमान और निकोबार में निम्न में से किस देश किस सीमालाल सागर के साथ नहीं लगती है इथूपिया के डी कोपेन के जलवायू वर्गी करने के अनुसर गंगा का मैदान भारत के किस जलवायू परदेश की अंतरगत आता है CWG से आपका राइड आंसर है रुद्र प्राग किन नदियों के संगम पर अवस्थित है A. मंदाकिनी और अलक रंदा के संगम पर पोंग बांध परियोजना निमने में से किस नदी पर बनाया जा रहा है A. व्याश नदी पर सूरज मुखी के उतपादन में बिहार का देश में अस्थान है C. उपर से तीसरा सबसे अधिक विश्व में हिरे का संचित भंडार निमने में से किस देश में है रूस डी राइट आंसर कौन से जल्धारा हिंद महाशागर ये जल्धारा है मोजांबिक और अगरुहास जो है जल्धारा हिंद महाशागर की जल्धारा है E. टिक करिएगा विश्व के सबसे उची नौकायन धिल्धी टिकाका निमने में से किस पठार पर इस्थित है E. बॉलिविया के पठार पर परमार डॉर्फिन अभ्यारन बिहार के किस देश में है B. राइट आंसर रर्या में उपरी विंध्यन समू की चट्टाने बिहार के किस छेतर में पाई जाती है B. कैमूर और रहतार रोहतास के लिया में बॉक्साइट बिहार के किस छेतर में पाया जाता है D. राइट आंसर रोहतास में निम्न में से किस मद्द की जनगर्णा में बारत की जनसंख्या विद्धिर रिनातमक रहा था 11 से 21 में ए सही जवाब कौन सा देश तामबा उत्पादन में टॉप पर है C. पेरू वर्तमार में राष्टी आय की गर्णा है तू अरहर वर्ष क्या है ध्यान रखें ओप्शन C. दोहजर इग्यारा बारा को माना गया है इंद्रा कांधी आवाश योजना के शुरवात किस पंचवर्षी योजना में हुई थी यहाँ पे आपको C. बताना है सात्वी वाले में राइट आंसर हो जाएगा चतूर्थ पंचवर्षी योजना किस मौडल पर आधारित थी डी राइट आंसर गाडगिल मौडल पर सही चयन यहाँ पर कौन सा है बताए यहाँ पे ध्यान रखें L के जहाँ समीती के लिए आपको परत्यक्ष कर रिखा समीती के लिए और परत्यक्ष कर केलकर समीती करों में विरिद्धी और सुख में चक्रवर्थी समीती के लिए आपको मौडरिक परणाली पर पुनरविचार सही है याद कर ले सब भी को गरिवी के दुष्चक्र के सिधान का परतिपारन केस ने किया था बी राइट आसर प्रोफेशर राइगनर नर्क्सकी के दुआरा किया गया था नाबाड के समन में निमने वैसे कौन सा कथन सबते है देखिए समझेगा थोगा सा नाबाड क्रिशी और गरामिन विकास के छेत्र में वित्ति जनी की जो पैसा वगएड़ा है उपलब्त कराने वाली एक सरवोच संस्था है इसकी अस्थापना हुई थी सिवरामन समिती के नुसंसा पर कब 12 जुलाई 1982 को छीक है इसके अलावे ध्यान रखें 2019 में भारत सरकार नाबाड में लगी आरबी आई का जो सेस पुंजी है खरीद लिया जिस्टे की इस पर सरकार का पुर्ण स्वामित हो गया है इसे आप याद रखेंगे यहाँ पे आपको आप्शन नंबर इटिक करना पड़ेगा एक स्थाद एक सही जवाब है निमलकित में से किस वित्ती है वर्स में परहनी बार बिहारर आर्थिक सर्विक्षन प्रकासित किया गया था सिर्ढ आइट आंसर वर्स दोजाद 6 और 7 में 6-7 की समय में भारत में खाद परबंदन का निमन में से कौन सा एक वूदेश यही नहीं है दीराइट आंसर खाद्यानों का निर्यात नहीं है वितरन खरीद और खाद्यान के बफर इस्टोक करक रखाव करना ये सामील है बिहार का कौन सा जिला चावल उत्पादन में अगरने अर्थान रखता है दीराइट आंसर रोहताज सही जवाब गंगा नदीर निम्लिकित में से बिहार के किस जिले में सबसे लंबा फैलाव है दीराइट आंसर पटना में आपको बताना है पूछेगा कितना 99 किलो मीटर याद रखिएगा निम्लिकित में से बिहार के किस जिले की जन संख्या विधिजर सबसे अधिक है बी राइट आंसर मदेपूरा की अनुपम जील बिहार की कहा पर तो एक कैमूर आपको बताना है निम्लिकित में से बिहार में कुल पंचायतों की संख्यां बताईए कितनी है ओप्सन नमबर C 8406 है टोटल बिहार में पंचायत निम्लिकित में से बिहार की किस परवंडल में जीलों की संख्यां सब से कम है C. राइट आंसर भागलपूर हो जाएगा बिहार राज आपदा परवंडल परादी करन में मुख्यमंतरी के अलावा कितने सदस्य होते हैं बिहार विधान परिशत की अस्थाबना निम्लिकित में से किस वर्स की गई थी बिहार में प्रकासित होने वारी समाचार पत्र सर्च लाइट के संपादक निम्लिकित में से कौन थे ए राइट आंसर मुडली मनोहर परसाद निमलिकित में से किसे माना जाता है चह जानन सुरस्वती को निमलिकित में से किस वर्ष बिहार भारत का स्वतन्त प्रदेश बना था जो अल्हिनियम है यह बिहार की दोारा कहरा है कब शुरिकार कर लिya गया था वर्स 1885 में 20 सही जवाब हो जाएगा लर्कियों और महिलाओं के लिए मावारी स्वचताद था पर जो रूड में अब तयार करने वाला है बिहार वो देश का कौन सा राज यह बताईए तो सी हो जाएगा पहला राज हाली में बिहार के किस जिले में आज ही आप लोगो को सादा सवाल बताया गया है वर्तमान में भारत के महानिवादी निमन में से कौन है आपको बताना है वर्तमान में फिक्की के अध्यक्ष का नाम है सुब्रकांत पांडा बताईएगा अभी फिक्की के अध्यक्ष है विस्व आर्थिक मंच द्वारा जारी गुरूबर जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 में भारत का अस्थान 135 डी सही जवाब वर्त 2021 से किस्क में बिहार का सकल राज कोशिय घाटा सकल राज घायलो उत्पाद का कितना था ये राइट आंसर हो जाएगा तीन परसेंट बिहार को कितने क्रिशी जलवायू छेतर में विभाजित किया गया है बी राइट आंसर तीन बिहार अर्थिक सर्विक्षण 2021 222 के नुसार 2019 में बिहार में शुद बुवाय छेतर कितना था ये 50.77 लाग हेक्टेयर बिहार अर्थिक सर्विक्षण 2021 222 के कितना इस्क बिहार में फसल सघनता सरवाद 21 जिले में थी बीड आईट आंसर्चिवहर में प्रचलित मुल्यों पर वर्ष 2021-22 में सकल मूल समवर्धन में शेवा छेद्र का हिस्सा कितना था सीरा आइट अंसर 53% निमन में से कौन सा संगी है बजट 2022-23 की चार प्रात्वित्ताओं में सामिल किये गए है संगीय बजट 2022-23 में आद में बिहार रोजगार योजना के लिए कितने रासी आवंटित की गई है बी राइट अंसर 6400 करोर रुपए भारत वन इस्तिती रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वनावरन एवं विरिक्षावरन करम सा कितने विरिद्धी हुई है सी 75 वर किलोमेटर और 338 वर किलोमेटर को हुआ है बिहार में वन और विरिक्ष के मामले में विरिद्धी भारत वन इस्तिती रिपोर्ट 2021 के अनुसार देश के वनों में कुल कार्वन इस्टॉक होने का अनुमान कितना है साथ हजार दो सचार मिलियन टन वी राइट आंसर भारत वने सिती डिपोर्ट के दोजर इकीस के नुसार कहा रहा है कि देश के कारवन स्टॉक में वार्षिक वेधी हुई है कितनी की ए 49.7 मिलियन टन की निम्न में से कौन सा बिहार के भूगरविक इतिहास में सब से नवीन तम है सी बिहार का मैदान राइट आंसर बिहार में बरोनी रिफाइनेरी किसके सहयोग से बनाया गया था सी सोवियत रूस के माध्यम से बिहार का सूपरसिद जो आपका पसू मिला है कार्तिक पूर निमा में आयुजित होती है कहां पर शोनपूर डे राइट आंसर आज का लास्ट कोशन है रक्षिन बिहार में परचली परमपरागर जल सनरक्षान सिचाई पद्धति कहलाती है एर आई टांसर आहर और पनाई कहलाता है देखिए अभी तो आप लोगों ने प्रैक्टिस सेट नंबर फेप्ट देखा जो कि इरूटेरिया कहीं था करेंट अफेश का थामनेल्स हो कर रहा है आप लोग इस चैनल पर आकर करेंट अफेश देख लिए इरूटेरिया का क्लास दिया गया है साथ ही साथ जब तक वि給 एसी Σी एक एक जाम नहीं होता है झाल झाल